दो साल आप रहेंगे जर्माणी में मैक्स प्लंक इंस्टिटूटमें काम करेंगे और दो साल आप रहेंगे इस्राउल में वाइजमान इंस्टिटूटमेंच में दोना मिल के एक ज्जॉएंट पोस्ट डॉक्टरль प्रोग्रम ऑफर कदाहे है अगर आप एक science PhD graduate हो, आप apply कर सकते हो, यह आपका scientific career के लिए बहुत ही important होगा, hello see बहुत ही अच्छा है, और भी बहुत सारे extra benefit मिलेगा, hello friends, welcome back, तो चलिए मैं सिद इसराइल जे आ गया हूँ, एक और brand new blog लेके, उमीद करता हूँ, आप सब लोग एक दो मस्त हो, मैं भी अच harmonica, one of the leading research institute, Max Planck Society, और इसराइल का, one of the best research institute, wise man institute of science, दोनों मिलके एक joint postdoctoral program offer कर रहे हैं, तो उस postdoctoral program के बारे में आज आप लोगों से बात करेंगे, अगर आप एक science PhD graduate हो, और हाली में आप PhD सम्मिट किये हो, या आपका PhD सम्मिशन अभी 4 साल हुआ नहीं, तो यह joint postdoctoral program में आप apply का सकते हो, wise man institute of science, इसराइल का one of the best research institute से, यह दुनिया भर में सब को पता है, साथ आपको भी पता है, Max Planck Society, सिर्फ जर्मानी में नहीं, बलकि पूरे दुनिया भर में, one of the most famous research society है, दोनों मिलके एक joint postdoctoral program स्टार्ट किये है, यह program है दोस्तों total 4 साल का, उसमें से 2 साल आप रहेंगे जर्मानी में, Max Planck Institute में काम करेंगे, और 2 साल आप रहेंगे इसराइल में, wise man institute of science में, मैं खुद wise man institute में एक postdoctoral researcher हूँ, और मुझे पता है, wise man institute का जो facilities है, वो world class facilities है, और Max Planck Institute का भी इसी तरीके से जो facilities है, वो world class facilities है, तो अगर इस program में आप select होते हो, तो आपको एक world class environment मिलेगा, आपको research continue करने के लिए, आपका इसराइल में भी एक research network बनेगा, जर्मानी भी आपका एक research network बनेगा, तो यह आपका scientific career के लिए बहुत ही important होगा, इस program में apply करने के लिए दोस्तो deadline है, 5th December 2024, यहनि अभी भी लगभग 10 महीने से जादा है, तो आप ल total program है, यह total 4 साल का है दोस्तो, इसमें से 2 साल आपको जर्मानी में रहना पड़ेगा, और 2 साल इसराइल में रहने पड़ेगा, आप जर्मानी में पहले रह सकते हो, और बाद में इसराइल आ सकते हो, या तो पहले आप इसराइल 2 साल रह सकते हो, फिर जर्मानी रह सकते हो, अब बात करते हैं दोस्तो eligibility criteria क्या क्या है सबसे पहले आपका जो PhD graduation है वो 4 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अगर आप PhD submit किये हो तब भी आप इस program के लिए eligible हो आप apply कर सकते हो दोस्तो कौन सा subject है जहाँ पे आप apply कर सकते हो Life Science, Chemistry, Physics, Art Science, Mathematics and Computer Science यह सारे subject में अगर आप PhD graduate हो और आपका PhD degree है या आप PhD submit करने वाले हो तो आप apply कर सकते हो आप apply के लिए आप eligible हो अब दोस्तों बात करते हैं fellowship के बारे में यहाँ पे देखिए यह बहुत ही अच्छा है अगर आप Germany में शुरू करते हो तो level 2 और level 3 के लिए 63,000 यूरो और लगभग 68,000 यूरो मिलेगा वो डिपेंड करते हैं आपका कितना expertise है आपका कितना experience है उसके उपर अगर आप Israel में Wiseman Institute में शुरू करते हो level 2 और level 3 के लिए 2,12,000 सेकल और 2,21,000 सेकल इसके साथ साथ देखिए दोस्तों बोथ Germany में और Israel में आपको और भी बहुत सारे extra benefit मिलेगा आपको family health insurance मिलेगा आपको nursing care subsidy मिलेगा आपको vacation days तो मिलेगा ही मिलेगा relocation expenses मिलेगा मतलब आप अभी जिस country में है वहां से यहां आने और यहां से जर्मनी जाने में फिर जर्मनी से यहां आने में तो आपको यह सारे expenses मिलेगा उसके बाद आपको housing मिलेगा जो wise man institute में subsidized आपको housing मिलेगा तो यह सिर्फ salary नहीं उसके बाबोजुद और भी बहुत सारे जो extra benefit से वो भी आप लोगों को मिलेगा दोस्तों यह सारे सुविधा के साथ साथ दोस्तों आपको और एक extra benefit मिलेगा वो है independent आपका एक travel support मिलेगा यह 3000 euros आपको per year मिलेगा वो conference workshop seminar और आपका जो scientific collaborative कुछ work अगर वो वो अगर आप किसी दूसरे country में जाना चाहते हो conference attend करना चाहते हो seminar attend करना चाहते हो तो वो सारे travel करने के लि बात करते हैं application process के लिए सबसे पहला आपका काम होगा host धूनना यानि बोथ Max Planck Institute और Wiseman में दो host आपको धूनना पड़ेगा एक जगा से एक host तो दोनों host आपका जो research experience है और आपका जो research interest है उस पर वो लोग भी interest होना चाहिए दोनों जब agree करेगा यह आपका सबसे पहला step ह होगा दोनों institute से आपको एक host धूनना पड़ेगा दूसरा है आपका cv, detailed cv जो की highlight कर दे आपका academic background, research experience, list of publication, list of invited talks, awards और और भी जो आपका research related experience है वो सारे चीज़े आपका cv में होना चाहिए तिसरा जो है दोस्तों तीन reference letter चाहिए यानि recommendation letter चाहिए एक उसमें से होना चाहिए अगर possible है तो आपका PhD supervisor और बाकी दो किसी भी और आपका जो भी teachers और PhD के टाई में आपका जो research committees में होता है वो सारे total तीन आपको recommendation चाहिए तिसरा देखिए दोस्तों support letters from the MPG and wise man host researchers आपका जो wise man में और जो max plank में जो host है दोनों से आपको जो है एक joint support letters चाहिए ठीक है उसके बाद और एक चाहिए फिक्त नंबर है research statement आपका जो project होगा उस project पर आपको एक research statement लिगना पड़ेगा तो वो आपका जो दो host है उसमें आपको help पड़ेगा तीनों मिलके एक research proposal type का आपको लिगना पड़ेगा एक और statement आपको देना पड़ेगा दोस्तो जो आपका detailed tenure plan है यहाँ आप पहले कहां रहना चाहते हो पहले जर्मनी में या यहाँ पे तो इस तरीके से आपको देना पड़ेगा कि plan split between institute for the duration of the four years कहां पे आप पहले जाओगे कहां पे बाद में जाओगे यह आपको बताना पड़ेगा दूसरा आपको cv अपलोड करना पड़ेगा जिसमें आपका detail है तिसरा reference letter देना पड़ेगा चौता है दोनों जो host है उनसे support letter देना पड़ेगा फिफ्थ है आपका research statement और research plan देना पड़ेगा शिक्स आपका काम करने का जो tenure है उसका split statement देना पड़ेगा क्या आ आपको और भी detailed information चाहिए further information तो दोनों तरफ से मैं email दे दूँगा और phone number दे दूँगा आप लोग description में check कर सकते हो और link दे दूँगा आप लोग जाके details देग लीजे यह सबसे बहतर होगा दोस्तों दोस्तों इस program में apply करने का time अगर आपको कुछ problem हो अगर आपको कुछ difficulties हो तो दोनों institution से जो email ID दिया हो है जो phone number दिया है उसमें भी आप contact कर सकते हो अगर आपको लगे के मुझसे कुछ help हो सकता है मैं आप लोगों कुछ मदद कर सकता हूँ तो आप मुझे comment कर सकते हो जो लोग इंडिया के बाहर जाके research करना चाहते है और इंडिया के बाहर जो research facilities है उससे जो है कुछ सिखना चाहते है उन लोगों के लिए तो आप लोग प्लीज इसको share कीजिए ताके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचे अगर ये blog आप लोग को अच्छा लगा information अच्छा लगा तो एक like कर दीजिए अगर आप channel में नय हो तो channel को subscribe करके bell icon को दबा दीजिए बहुत जल्दी मिलेंगे और भी बहुत सरे important blocks लेके जिससे लोगों को help हो तब तक के लिए आप लोग सेफ रहिए स्वास्त रहिए सांत रहिए दोस्तो बाई बाई